हेलो फ्रेंड्स, सो स्वागत है आपका हमारे computer instructor Rajasthan computer instructor के इस ऑनलाइन कोर्स में। और इसमें हम बात कर रहे हैं यहाँ पे computer organisation and operating system subject के बारे में। सो इसमें आज हम बात करेंगे यहाँ पे टॉपिक जो है finding एंड processing files, जो कि आपके सिलेबस में दिया गया है। Finding and processing file simple इतना लिखा गया है। तो इस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं फाइल्स के बारे में, ठीक है, finding files and processing files, कैसे फाइल्स को हम सर्च कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं, कैसे उसको प्रोसेस कर सकते हैं, प्रोसेसिंग का मतलब क्या है, उस पर कौन-कौन से प्रोसेसिंग ऑपरेशंस हो सकते हैं। सो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे फाइल बेसिकली क्या है। ऑलराइट, सो फाइल वैसे तो आपको पता होगा, हम डेली लाइफ में हम यूज कर रहे हैं तो फाइल्स, जो कंप्यूटर सिस्टम अगर हम यूज करते हैं तो everything is all about file. Mobile हम यूज कर रहे हैं, फाइल, ठीक है, सब कुछ हम फाइल्स के रूप में डील करते हैं। अगर हम बात करें डेटा की तो सो फाइल्स क्या हुआ यहाँ पे, फाइल्स है डेटा या इंफॉर्मेशन का कलेक्शन। फाइल क्या कहलाता है, डेटा या इंफॉर्मेशन का कलेक्शन है जो फाइल कहलाता है। अब हम जैसे देखते हैं कि हमारे पास डेटा है वो कोई भी टाइप में हो सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे कंप्यूटर में हम जो भी डेटा स्टोर करते हैं, जो भी डेटा हम स्टोर करते हैं वो फाइल के रूप में ही स्टोर होता है, चाहे वो किसी भी टाइप की फाइल हो। फाइल किसी भी टाइप की हो सकती है, बट हम हमारे कंप्यूटर हो, हमारा मोबाइल हो, जो भी डेटा हम स्टोर करते हैं वो फाइल के रूप में ही स्टोर करते हैं, क्योंकि फाइल क्या हुआ, डेटा का कलेक्शन ही तो फाइल कहलाता है। सो फाइल्स चाहे किसी भी टाइप की हो, हम मान लो कि आप कोई भी मूवी डाउनलोड कर रहे हैं तो क्या होगा, वो एम पी फोर जो भी टाइप होगा, एम पी थ्री वगैरह मूवी होगी, सॉन्ग्स होगा तो एम पी थ्री होगा, ठीक है। तो कुछ भी हम स्टोर कर रहे हैं, कोई भी फाइल है, चाहे वो इमेज है तो क्या है, जे पी जी फाइल है, पी एन जी फाइल है, ठीक है। तो ये सारी फाइल्स हैं। हम कोई भी डेटा स्टोर कर रहे हैं, सॉरी कोई भी पावर पॉइंट वर्ड फाइल हो, एक्सेल फाइल हो, कैसी भी फाइल हो, डॉट सी फाइल हो, डॉट सी पी पी फाइल हो, तो सारा डेटा जो भी हम स्टोर करेंगे वो कहाँ स्टोर करेंगे, वो हम फाइल के रूप में ही स्टोर करेंगे। हाँ, फाइल का टाइप अलग-अलग हो सकता है यहाँ पे। सो हम बात करते हैं यहाँ पे बेसिकली फाइल की टाइप के बारे में। बेसिकली फाइल को दो टाइप में डिवाइड किया जा सकता है, पहला होता है प्रोग्राम फाइल और दूसरा होता है डेटा फाइल। अब प्रोग्राम फाइल क्या होता है, जैसे इसके नाम से पता है, प्रोग्राम फाइल मतलब कि ऐसी फाइल जो प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर्स के इंस्ट्रक्शंस को, निर्देशों को स्टोर करती है, वो क्या कहलाएगी यहाँ पे, प्रोग्राम फाइल। जैसे हम कोई भी प्रोग्राम लिखेंगे तो ऐसी फाइल जिसमें हम प्रोग्राम्स लिख देंगे, तो वही सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो उनका जो डेटा है, उसका जो इंस्ट्रक्शंस हैं, निर्देश हैं, कोड है उसका, उसको जिस फाइल में स्टोर करते हैं तो वो क्या हो जाएगा, वो एक प्रोग्राम फाइल हो जाएगी, ठीक है। जैसे हम कोई भी प्रोग्राम लिखेंगे तो वो प्रोग्राम फाइल कहलाएगी, क्योंकि उसमें प्रोग्राम लिखा है, हमने इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं किसी भी सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के लिए।
डेटा फाइल कहाँ हो जाएगी? डेटा फाइल वो फाइल हो जाएगी जिसमें हम सिंपल डेटा स्टोर करने के काम में ले रहे हैं, वो हो जाएगी हमारी डेटा फाइल। ऐसी फाइल जो यूजर जिस ऐसी फाइल जो यूजर डेटा को स्टोर करती है क्या कहलाती है? डेटा फाइल कहलाती है। सो ये दो चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी, प्रोग्राम फाइल और डेटा फाइल क्या होती है। ठीक है, फाइल्स को आसानी से एक्सेस करने के लिए और हमारी सुविधा के लिए हम क्या करते हैं कि फाइल्स को संबंधित मतलब रिलेटेड फोल्डर में स्टोर करते हैं। सो, जैसे हम कोई भी आपने देखा होगा आपके सिस्टम में मोबाइल्स में हम अगर फाइल स्टोर करते हैं तो हम क्या करते हैं, फोल्डर्स बनाते हैं। सपोज आप कहीं घूमने गए ट्रिप पे, तो आप वहाँ की ट्रिप है उसके नाम से फोल्डर बना सकते हैं। सपोज आपको मूवी कोई भी है वो डाउनलोड किया आपने, तो आप उस मूवी के नाम से फोल्डर बना दोगे। मतलब हम क्या कर रहे हैं कि हमारा डेटा क्या है उससे रिलेटेड फोल्डर बनाते हैं हम और उस फोल्डर्स में हम डेटा को या फाइल को स्टोर करते हैं, ताकि हमें जिससे कि हमें अगर बाद में सर्च करना हो फाइल को तो उसे हम आसानी से सर्च कर सकते हैं। मान लो आपने कोई भी मूवी बन डाउनलोड की है सपोज, तो आपको उस मूवी के नाम से मान लो आपने फोल्डर बना दिया। आपने सपोज कहीं घूमने गए, उसकी फ़ोटोज़ हैं, आपने उस ट्रिप के नाम से फोल्डर बना दिया, ताकि आपको बाद में ढूंढना होगा तो सिंपल आप क्या करेंगे, उस ट्रिप के नाम से सर्च कर लेंगे, फोल्डर आपको आसानी से मिल जाएगा। मूवी सर्च करनी है तो उस मूवी के नाम से फोल्डर सर्च कर लेंगे, आसानी से मिल जाएगा। सो मतलब जो भी डेटा हम स्टोर करते हैं फोल्डर्स में, सो फोल्डर्स में स्टोर करते हैं वो रिलेटेड फोल्डर्स में स्टोर करते हैं, ऐसा नाम देते हैं, ऐसे फोल्डर्स क्रिएट करते हैं ताकि वो हम आसानी से उनको बाद में सर्च कर सकें, सर्च करना आसान हो जाएगा। एक डायरेक्टरी, अब सपोज हम फोल्डर्स हमने क्रिएट कर दिया, उनका नाम हमने दे दिया ए बी सी डी। अब आपको क्या पता कि कौन सी मूवी कौन से फोल्डर में है, क्योंकि ये रिलेटेड फोल्डर नहीं है। तो हम रिलेटेड फोल्डर बनाते हैं ताकि फाइल्स को सर्च करना आसान हो जाए हमारे लिए, हम आसानी से सर्च कर सकते हैं। एक डायरेक्टरी, डायरेक्टरी का मतलब फोल्डर ही होता है यहाँ पे, ठीक है। डायरेक्टरी और फोल्डर का मतलब सेम ही है, विंडोज़ में फोल्डर बोलते हैं, लिनक्स वगैरह में, और <coughs> जो कमांड लाइन है बेसिकली उनमें डायरेक्टरी बोलते हैं। सो, एक डायरेक्टरी मतलब कि एक फोल्डर में एक से अधिक फाइल्स हो सकती है तथा एक से अधिक सब फोल्डर या सब डायरेक्टरी भी हो सकती है। मतलब एक फाइल है, सॉरी एक फोल्डर है, फोल्डर के अंदर एक से ज़्यादा फाइल्स हो सकती है, फाइल फोल्डर्स के अंदर एक फाइल भी हो सकती है, जीरो फाइल भी हो सकती है, एम्प्टी फोल्डर भी हो सकता है, कोई भी फाइल नहीं हो सकती है, या उसमें बहुत सारी फाइल भी हो सकती हैं। सो एक फोल्डर के अंदर एक से ज़्यादा फाइल्स हो सकती हैं और उसके अंदर फोल्डर भी हो सकते हैं। एक फोल्डर के अंदर एक फोल्डर और हो सकता है, तो उसको बोलते हैं सब फोल्डर। मतलब फोल्डर के अंदर फाइल्स हो सकती हैं, फोल्डर भी हो सकते हैं, और एक फोल्डर के अंदर जो भी फोल्डर बने होते हैं उनको बेसिकली हम क्या बोलते हैं, सब डायरेक्टरी या सब फोल्डर, सब डायरेक्टरी बोलते हैं। ओके, अब हम बात करते हैं कि जब भी हम कोई डायरेक्टरी बनाते हैं, जब भी हम कोई फोल्डर क्रिएट करते हैं तो क्या होता है, तो उसका जो डेटा है तो उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो कहाँ पे स्टोर होती है, जो फाइल की इंफॉर्मेशन है जो डायरेक्टरी में मेंटेन की जाती है। जब हम कोई डायरेक्टरी बनाते हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन उसमें मेंटेन की जाती है। अब वो डेटा क्या हो जाएगा, जो भी डेटा हम स्टोर कर रहे हैं उससे रिलेटेड डेटा, एक तरीके से हम कहेंगे meta data, data about data, एक डेटा हम स्टोर कर रहे हैं उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन हैं वो डायरेक्टरी में ही मेंटेन की जाती हैं। अब वो इन्फॉर्मेशन कौन-कौन सी हो सकती हैं, जैसे, जैसे नेम, जो भी फाइल है उसका नाम क्या है जो यूज़र को दिखाई देगा, टाइप क्या है, जो भी फाइल है उसकी टाइप क्या है, फाइल की टाइप क्या है, पोजीशन क्या है, मतलब कि जो भी रीड राइट पॉइंटर है उसकी लोकेशन क्या है। जब हम फाइल को रीड करेंगे, रीड कर रहे होते हैं या राइट कर रहे होते हैं, तो जो पॉइंटर है उसकी लोकेशन क्या है, इसको भी स्टोर करता है। लोकेशन, सॉरी, उसकी पोजीशन क्या है, और लोकेशन मतलब कि फाइल की लोकेशन क्या है, जो फाइल की लोकेशन है वो कहाँ पे स्टोर है, उसका पाथ क्या है, तो ये इन्फॉर्मेशन है, ये भी इसमें मेंटेन की जाती है। आगे हो जाएगा साइज, जो भी फाइल है उसकी साइज़ क्या है। अब साइज़ की हम बात करें तो बाइट्स में साइज़ क्या है, उसमें कुल, कुल कितने ब्लॉक हैं, कितने वर्ड्स हैं, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे स्टोर होती हैं। फाइल की साइज़ बाइट में, ब्लॉक कितने ब्लॉक हैं उसमें कितने वर्ड्स हैं, तो ये फाइल की साइज़ उसमें मेंटेन होती है। आगे होता है प्रोटेक्शन। प्रोटेक्शन मतलब कि एक्सेस कंट्रोल। हम फाइल को एक्सेस कर रहे हैं तो कोई किसी भी यूज़र के लिए उसको क्या एक्सेस परमिशन है, क्या प्रोटेक्शन उस पर लगा रखी है कि ये यूज़र मान लो कि इस फाइल को रीड कर सकता है ओनली, या इसको वो राइट कर सकता है, या उस पर वो एग्जीक्यूट कर सकता है। जो फाइल परमिशन होती है एक तरीके से तीन होती हैं, R W X, read, write और एग्जीक्यूट। तो इनमें कौन सी प्रोटेक्शन उस पर लगा रखी है फाइल पे, एक्सेस कंट्रोल कौन सा लगा रखा है वो भी उसमें मेंटेन होता है। और यूजेज, यूजेज मतलब कि जैसे फाइल क्रिएट डेट क्या है, कब फाइल क्रिएट की गई थी, एक्सेस कब की गई थी, मॉडिफाई कब की गई थी, सो इसका डेट भी वहाँ पे मेंटेन की जाती है कि कब लास्ट टाइम वो एक्सेस की गई थी, कब वो मॉडिफाई की गई थी। सो ये सारी इन्फॉर्मेशन हैं जो क्या है फाइल डायरेक्टरी में मेंटेन की जाती हैं। जब भी आप कोई फाइल पे राइट क्लिक करके देखते हो कि प्रॉपर्टीज़ में जाते हो तो प्रॉपर्टीज़ में आपको ये सारी चीज़ें दिखाता है कि फाइल का नाम क्या है, फाइल की टाइप क्या है, फाइल की लोकेशन क्या है, साइज़ क्या है, ये सारी चीज़ें बताते हैं। जब फाइल पे हम विंडोज़ की बात करें तो विंडोज़ पे हम फाइल पे क्लिक करके राइट क्लिक करते हैं और राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे तो प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे तो वहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन दिखाई देती हैं जो कि उस फाइल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होती है। ओके, सो अब हम बात करते हैं फाइल टाइप तथा उसके एक्सटेंशन के बारे में। हम बात करते हैं फाइल टाइप। फाइल टाइप तो बात कर चुके हैं कि फाइल है जो बेसिकली दो टाइप की हो सकती है, और भी टाइप हो सकते हैं। वो मैंने जो प्रोग्राम फाइल और डेटा फाइल एक मेजर कैटेगरी बताई थी, मेजरली हम दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं फाइल्स होती हैं, अलग-अलग टाइप की फाइल्स हो सकती हैं और उनमें उनका अलग-अलग एक्सटेंशन हो सकता है। जैसे आप कोई भी फाइल लिखते हो, एग्जीक्यूटिबल फाइल होती है, मान लो डॉट ई एक्स फाइल होता है उसका एक्सटेंशन।
जैसे आप कोई वर्ड फाइल बनाते हो तो उसका एक्सटेंशन डॉट डॉक होता है, टेक्स्ट फाइल बनाते हो तो उसका एक्सटेंशन डॉट टी एक्स टी होता है। तो ये फाइल्स के टाइप हैं और उससे रिलेटेड एक्सटेंशन हैं कि एग्जाम में कई बार ऐसा पूछा जा सकता है कि इस फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है, ऐसा क्वेश्चंस नॉर्मली आते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टाइप हैं जो कॉमनली यूज होते हैं और उनके एक्सटेंशन यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे एग्जीक्यूटिबल फाइल, एग्जीक्यूटिबल फाइल उसका एक्सटेंशन क्या होता है, डॉट ई एक्स सी होता है या डॉट कॉम, डॉट बिन, ठीक है, ये उसके एक्सटेंशन होते हैं। नॉर्मली डॉट ई एक्स सी हम यूज करते हैं ज़्यादातर, आपने देखा होगा ई एक्स सी फाइल है, प्रोग्राम फाइल है, तो मतलब उसको डबल क्लिक करके हम डायरेक्ट रन कर सकते हैं, वो एग्जीक्यूटेबल फाइल होती है, उसका एक्सटेंशन होता है dot E X C. Okay, object file होती है, ऑब्जेक्ट फाइल का एक्सटेंशन होता है ओ बी जे या डॉट ओ बी जे या डॉट ओ। इसी तरीके से सोर्स कोड, जो भी हम सोर्स कोड लिखते हैं तो उसका एक्सटेंशन, अगर हम बात कर रहे हैं सी लैंग्वेज की तो सी लैंग्वेज, सी प्रोग्राम का एक्सटेंशन क्या होगा, dot C. C P P की बात करेंगे तो उसका एक्सटेंशन होगा डॉट सी पी पी। इसी तरीके से जावा तो डॉट जावा, ठीक है, तो असेंबली लैंग्वेज का एक्सटेंशन होता है dot A S M. Okay, so ये सोर्स कोड हैं, उसके अलग-अलग लैंग्वेज हैं, उनके अलग-अलग एक्सटेंशन होते हैं। सो जिस भी लैंग्वेज में हम प्रोग्राम लिखेंगे उसका एक्सटेंशन अलग-अलग हो जाएगा। बैच फाइल होती है, सो बैच फाइल का एक्सटेंशन होता है डॉट बैच या dot S S S H. Text file है, टेक्स्ट फाइल का एक्सटेंशन होता है डॉट टी एक्स टी, ठीक है, या डॉक। वर्ड फाइल है, वर्ड फाइल या वर्ड प्रोसेसर से रिलेटेड जो फाइल्स हैं तो वो उनका एक्सटेंशन होता है dot D O C, D O C X, ठीक है, T E X, R F F, कोई सा भी हो सकता है। <coughs> इसी तरीके से लाइब्रेरी फाइल्स होती है। लाइब्रेरी फाइल्स हमने डिस्कस किया था। लाइब्रेरी फाइल्स क्या होती है कि ऐसी फाइल्स जो लाइब्रेरी फंक्शंस को स्टोर करती है, जिनमें लाइब्रेरी फंक्शंस डिफाइन होते हैं। ये हमारे सिस्टम में या कोई भी हम कंपाइलर या कोई भी सॉफ्टवेयर वगैरह होता है तो उनमें क्या होते हैं, लाइब्रेरी फाइल्स पहले तो होती है, जो एक तरीके से बनी बनाई फाइल्स है, बने बनाए हमें प्रोग्राम पहले से अवेलेबल होते हैं। सो वो कहाँ पे होते हैं, लाइब्रेरी फाइल्स में होते हैं। तो लाइब्रेरी फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है, डॉट एल आई बी या डॉट एच। और इसी तरीके से आर्किव्स हैं जिनका क्या होता है extension dot A R C या dot zip, dot T A R, ये हम डेली लाइफ में यूज भी करते हैं। डॉट जिप, जिप फाइल है, उसका एक्सटेंशन डॉट जिप होता है, ठीक है। तो ये कुछ फाइल्स थे, फाइल के टाइप थे और उनके कुछ एक्सटेंशन थे। तो इसको आप देख लेंगे यहाँ पे। और आगे हम बात करते हैं यहाँ पे फाइल को सर्च करना या फाइल को फाइंड करना। फाइल को कैसे हम सर्च करते हैं, कैसे फाइल को फाइंड करते हैं, इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं। तो अगर हम बात करें माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की, मतलब कि ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की, देखो पहले टाइम पे होता था G U I, sorry <coughs> command line interface.
अब नॉर्मली हम यूज करते हैं जो होता है graphic G U I base operating system. So हम बात करें विंडोज़ की, तो इनमें जी यू आई में फ़ाइल को सर्च करना बिल्कुल आसान होता है। उसमें आपको फ़ाइल सर्च करने के लिए सिंपल सर्च बॉक्स दिया जाता है, उसमें फ़ाइल का नाम टाइप करेंगे, या तो फुल नेम टाइप करेंगे या हाफ नेम टाइप करके आप उस फाइल को आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। सपोज मुझे विंडोज़ में कोई भी फाइल सर्च करनी है तो मैं क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पे सर्च बॉक्स हमें गिवन होगा, इस सर्च बॉक्स में जाएंगे और यहाँ पे आप कोई भी नाम यहाँ पे टाइप करेंगे, जो भी फाइल आपको सर्च करनी होगी उसका पूरा नाम सर्च टाइप करेंगे आप यहाँ पे, या फिर कुछ स्टार्टिंग के कुछ कैरेक्टर यहाँ पे आप टाइप करेंगे तो वो फाइल आपको यहाँ पे सर्च करके दिखा देगा। अगर वो फाइल या उस नाम से रिलेटेड जो भी फाइल्स हैं, फोल्डर्स हैं, उन सबको आपको वो दिखा देगा। सो विंडोज़ में मतलब कि जी you I base में फ़ाइल को सर्च करना है जो बिल्कुल आसान है। आप सिंपल सा सर्च बॉक्स में जाएंगे और फाइल का नाम टाइप करेंगे और फाइल को आप वहाँ पे सर्च कर देंगे। अगर वो फाइल अवेलेबल होगी तो आपको फाइल दिखा देगा वहाँ पे। फाइल का एक्सटेंशन यूज़ करके उस फाइल की, उस एक्सटेंशन की सारी फाइल को हम सर्च कर सकते हैं। सो, ये क्या मैं बता रहा हूँ, जैसे कि आपको मान लो कि फाइल का एक्सटेंशन मतलब कि मान लो कि एग्जीक्यूटेबल फाइल है डॉट ई एक्स सी, तो मतलब आपको कोई पर्टिकुलर फाइल नहीं सर्च करनी है, आपको वो सारी फाइल सर्च करनी है जिनका एक्सटेंशन डॉट ई एक्स सी है। सो, अगर आप ऐसा करना चाहते हैं, देखो पर्टिकुलर फाइल आप सर्च करना चाहते हैं तो उसके नाम से आप सर्च कर सकते हैं। सिंपल उस नाम को आप सर्च करेंगे तो आपको उससे रिलेटेड जो भी फाइल फोल्डर होगा वो आपको दिखा देगा। बट मैं बात कर रहा हूँ कि आप एक साथ एक से ज़्यादा फाइल सर्च करना चाहते हैं, जैसे आप चाहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि ऐसी सारी फाइल्स को मैं सर्च करना चाहता हूँ जिसका एक्सटेंशन डॉट डी ओ सी होता है, या मैं ऐसी फाइल सर्च करना चाहता हूँ जिसका एक्सटेंशन डॉट ई एक्स सी होता है। ठीक है, तो ऐसा हमें सर्च करना होगा। मान लो एक एग्जांपल मैं ले रहा हूँ कि हमें वो सारी फाइल सर्च करनी है जिसका एक्सटेंशन डॉट ई एक्स सी होता है। तो उसके लिए हमें क्या टाइप करना होगा सर्च बॉक्स में, उसके लिए हमें टाइप करना होगा star dot E X C. So star का मतलब ये है स्टार डॉट ई एक्स सी, तो स्टार का मतलब ये है कि लास्ट में डॉट ई एक्स सी होना चाहिए, इसके आगे कुछ भी हो। स्टार का मतलब वहाँ पे कुछ भी हो सकता है, उससे हमें मतलब नहीं है। सो डॉट ई एक्स सी लिख रहे हैं हम, तो इसका मतलब डॉट के आगे स्टार है, तो इसका मतलब डॉट से आगे स्टार है, इसका मतलब डॉट से आगे कुछ भी नाम हो सकता है, एक्स वाई जेड कोई भी नाम हो, उससे हमें मतलब नहीं है। लास्ट में डॉट ई एक्स सी होना चाहिए, स्टार के बाद में डॉट ई एक्स सी है मतलब कि उसके लास्ट में डॉट ई एक्स सी होना चाहिए, वो फाइल हमें चाहिए, उसके आगे कुछ भी हो उससे हमें मतलब नहीं है, क्योंकि हमें वो सारी फाइल चाहिए जिसका एक्सटेंशन डॉट ई एक्स सी है। इसी तरीके से आपको वो फाइल सर्च करनी है जिसका एक्सटेंशन मान लो डॉट डी ओ सी होता है, तो आप क्या करेंगे, star dot D O C type करेंगे, तो आगे कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है, लास्ट में स्टार के बाद में जो है वो चीज़ वो सर्च करेगा। तो लास्ट स्टार के बाद में डॉट डी ओ सी मतलब जिनके फाइल्स के नेम के बाद में डॉट डी ओ सी मिलेगा उन सारी फाइल्स को सर्च कर लेगा। मतलब ये है कि स्टार सिंबल है, स्टार साइन है, उसके बाद में जो भी एक्सटेंशन हम प्रोवाइड करेंगे उस एक्सटेंशन की सारी फाइल्स को वो सर्च कर देगा।
आगे हम और बात करते हैं, जैसे अगर हमें किसी पर्टिकुलर अक्षर, मान लो कि एक्स से स्टार्ट होने वाली फाइल को सर्च करना है, तो मान लो आपको ऐसे सर्च करना है कि मुझे मान लो वो सारी फाइल सर्च करनी है जो ए कैरेक्टर से स्टार्ट होती है, ए नाम से स्टार्ट होती है, या मुझे वो सारी फाइल सर्च करनी है जो एक्स नाम से स्टार्ट होती है। तो ऐसे भी आप सर्च करना चाहते हैं। तो अगर आप किसी पर्टिकुलर अक्षर से स्टार्ट होने वाली फाइल को सर्च करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, तो आप वहाँ पे टाइप करेंगे एक्स, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, मान लो वो सारी फाइल सर्च करनी है आपको जिसका नाम एक्स से स्टार्ट होता है, तो आप क्या टाइप करेंगे, X star dot star, <coughs> sorry, क्यों? अब देखो मैंने बोला था स्टार के, स्टार का मतलब कुछ भी हो सकता है उसके साथ में, ठीक है। जैसे हमने डॉट के आगे स्टार लगाया तो मतलब डॉट से आगे कुछ भी हो सकता है। अब इसी तरीके से आपको क्या करना है, आपको वो सारी फाइल सर्च करनी है जिनका नाम एक्स से स्टार्ट होता है। तो आप स्टार्टिंग में एक्स लिख देंगे क्योंकि उनका नाम एक्स से स्टार्ट होना चाहिए। तो स्टार्टिंग में तो आपने एक्स लिख दिया, उसके बाद में स्टार है, मतलब उसके बाद में कुछ भी हो, ठीक है। तो एक्स के बाद में कुछ भी हो सकता है, स्टार्टिंग एक्स से होनी चाहिए, तो एक्स उसके बाद में स्टार लिख देंगे। और डॉट एक्स, डॉट एक्स का मतलब होता है कि डॉट के बाद में भी कुछ भी हो सकता है, चाहे वो dot T X T file हो, चाहे वो dot dot D O C file हो, चाहे वो dot E x C file हो, डॉट के बाद में कोई भी एक्सटेंशन हो उससे मतलब नहीं है। हमें वो सारी फाइल चाहिए जिनका नाम एक्स से स्टार्ट होता है। तो ऐसी फाइल जो एक्स से स्टार्ट होती है और उनका एक्सटेंशन कुछ भी हो सकता है, आप ये टाइप करेंगे तो वहाँ पे वो मिल जाएगी आपको। मान लो आपको वो सारी फाइल चाहिए जिनका एक, जो एक्स से तो स्टार्ट होती हैं बट उनका एक्सटेंशन भी फिक्स आप करना चाहते हैं, मान लो वो डॉट ई एक्स की फाइल है, वो सर्च करनी है, तो आप क्या करेंगे, नाम तो एक्स से स्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद में कुछ भी हो सकता है नाम, स्टार लगा दिया आपने, और डॉट, अब की बार डॉट के बाद यहाँ स्टार था, मतलब उसका एक्सटेंशन कुछ भी हो सकता है, बट हम चाहते हैं अब की बार वो सारी फाइल सर्च करनी है जो एक्स से तो स्टार्ट हो और उनका एक्सटेंशन भी डॉट ई एक्स ही हो। तो क्या करेंगे, X star dot E X E, मतलब एक्स के बाद में कुछ भी नाम हो सकता है, डॉट के बाद में ई एक्स ई होना चाहिए, वो फिर हमने फिक्स कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हम इन फाइल्स को यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, किसी नाम से, पर्टिकुलर नाम से स्टार्ट होने वाली फाइल्स को भी हम सर्च कर सकते हैं। अगर हमें, अगर हमें ऐसी फाइल सर्च करनी है जिसके नाम में ए बी सी आता है, मान लो आपको कि ऐसी फाइल सर्च करनी है कि जिसके नाम में ए बी सी आता है, ए बी सी में कोई एग्जांपल ले रहा हूँ, वहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मान लो आपको ऐसी फाइल सर्च करनी है जिसके नाम में राम आता है, कुछ भी आता है, आप नाम कोई भी एक स्ट्रिंग दे सकते हैं, वो स्ट्रिंग आती है उसके नाम में, तो हम कैसे सर्च करेंगे। तो मान लो आपको ऐसी फाइल सर्च करनी है जिसके नाम में ए बी सी आता है, चाहे आगे पीछे उसका नाम में कुछ भी हो, बीच कहीं भी उसमें ए बी सी आता है उसके नाम में, वो सारी फाइल आपको सर्च करनी है। तो आप कैसे सर्च करेंगे, आपको क्या टाइप करना होगा, आपको टाइप करना होगा star A B C star A B C star डॉट स्टार। अब आप समझ गए होंगे शायद, क्योंकि देखो आपको क्या कहिए, नाम में एबीसी चाहिए, आगे पीछे कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है। तो आपको एबीसी चाहिए वो आपने लिख दिया, जो फिक्स चीज़ है वो आपने लिख दी। अब उसके नाम में एबीसी होना चाहिए, ये थोड़ा ना है कि स्टार्टिंग एबीसी से होना चाहिए, तो आगे कुछ भी हो सकता है नाम में, तो जहाँ कुछ भी हो सकता है वहाँ स्टार लगा दो। आगे कुछ भी हो सकता है, उसके पीछे भी कुछ भी हो सकता है, हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हमें उसमें बीच में कहीं भी स्टार एबीसी होना चाहिए। तो आगे स्टार लगा दिया मतलब आगे कुछ भी हो सकता है, पीछे भी कुछ भी हो सकता है नाम में, तो पीछे स्टार लगा दिया। और डॉट स्टार भी लगा सकते हैं, क्योंकि उसका एक्सटेंशन भी कुछ भी हो उससे हमें मतलब नहीं है, हमें तो उसके नाम में एबीसी चाहिए। तो इस तरीके से ये अगर हम टाइप करेंगे तो वो सारी फाइल्स को सर्च कर देगा जिसका, जिसके नाम में एबीसी है, ठीक है, और उसका एक्सटेंशन कुछ भी हो सकता है। सो जैसे मान लो आप ऐसे हो सकता है A B C P Q R, तो इसके नाम में ए बी सी आ गया, या ऐसे भी हो सकता है X Y A B C, तो इसके नाम में ए बी सी आ गया, ठीक है। तो आगे पीछे कहीं भी ए बी सी उसके नाम में आना चाहिए, तो वो फाइल आपको सर्च करनी है, तो आप star A B C star dot star आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। I think आपको चीज़ें यहाँ पे समझ आ रही होंगी। अगर मैं बोलता हूँ कि आपको ऐसी ई एक्स ई फाइल सर्च करनी है, मतलब आपको ऐसी डॉट एक्सटेंशन जिसका ई एक्स ई हो वो फाइल सर्च करनी है जिसके नाम में ए बी सी आता है, तो आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे यहाँ पे star A B C star, मतलब ए बी सी के आगे कुछ भी हो सकता है, ए बी सी के पीछे भी कुछ भी हो सकता है, बट अब की बार हमने डॉट ई एक्स ई लिख दिया, मतलब हमने वो फिक्स कर दिया कि उसका एक्सटेंशन ई एक्स ई होना चाहिए, तो डॉट ई एक्स ई इस तरीके से लिख सकते हैं। तो ये वो सारी फाइल सर्च कर देगा जिसका एक्सटेंशन डॉट ई एक्स ई है, बट उसके नाम में ए बी सी होना चाहिए, चाहे वो आगे पीछे कहीं भी हो, ठीक है। तो ये कुछ टिप्स थे फाइल को सर्च करने के, इस तरीके से फाइल्स को आप सर्च कर सकते हैं। और फाइल processing system, ये था फाइल सर्च के बारे में, ठीक है। अब बात करते हैं फाइल processing system. जो भी फाइल्स हैं उनको प्रोसेस करना, फाइल प्रोसेस करने का मतलब क्या होता है कि फाइल प्रोसेस करने का मतलब होता है फाइल को मैनेज करना, जैसे फाइल क्रिएट करना, फाइल को मॉडिफाई करना, फाइल को डिलीट करना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं, फाइल प्रोसेसिंग कहलाते हैं। सो फाइल्स को प्रोसेस करने के लिए बेसिकली एक कह सकते हैं कि एक सॉफ्टवेयर होता है हमारे, जो भी अगर बात करें विंडोज़ की operating system की, तो operating system में एक प्रोग्राम होता है जो हमारी फाइल्स को मैनेज करता है। हम बोलते हैं कि operating system हमारी फाइल्स को मैनेज करता है, फाइल मैनेजमेंट सिस्टम हमने पढ़ा था, बट operating system तो हमारी फाइल को मैनेज करता है, बट उसमें भी operating system में भी एक मॉड्यूल होता है, हम कह सकते हैं एक प्रोग्राम होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है जो फाइल्स को मैनेज करता है, उसका काम फाइल्स को मैनेज करना ही होता है, तो उसको बोलते हैं फाइल processing system, F P S, ठीक है। जैसे N T F S file system भी था, N T F S file system था। तो ये क्या है, ये फाइल processing system है जो क्या करते हैं, फाइल्स को मैनेज करते हैं। तो Computer system में फाइल processing system एक तरीका है, एक मेथड है, कह सकते हैं एक प्रोग्राम है जिससे फाइल्स को आसानी से स्टोर किया जाता है, एक्सेस किया जाता है, मैनिपुलेट किया जा सकता है। वही बात है कि फाइल्स को मैनेज किया जाता है।
ठीक है। अब कुछ फाइल प्रोसेसिंग क्या कहलाते हैं, जैसे फाइल प्रोसेसिंग से मतलब फाइल को प्रोसेस करना, मैनेज करना है, ठीक है। और प्रोसेसिंग का मतलब ये हो गया फाइल में कुछ ऑपरेशंस हैं वो काम आते हैं, जैसे फाइल क्रिएट करना, वो कौन कौन से ऑपरेशंस हैं वो भी देख लेते हैं। तो वो सारे ऑपरेशंस परफॉर्म करना मतलब फाइल प्रोसेसिंग कहलाता है। जैसे जैसे नई फाइल क्रिएट करना, ये क्या है, फाइल प्रोसेसिंग, मतलब फाइल्स पे कुछ ऑपरेशन प्रोसेस करना। क्या क्या ऑपरेशंस हो सकते हैं, जैसे फाइल्स क्रिएट करना, कोई नई फाइल आपको क्रिएट करनी है तो विंडोज़ में तो आप क्या करेंगे, सिंपल राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे और वहाँ पे न्यू फाइल आप क्रिएट कर सकते हैं। फाइल्स को एडिट करना, ठीक है, फाइल्स को मैनेज करना, फाइल्स को मैनेज करने का मतलब फाइल्स को स्टोर करना वगैरह, फाइल्स को डिलीट करना, फाइल को सर्च करना, फाइल में राइट करना मतलब फाइल में कुछ लिखना है आपको, फाइल को ट्रंकेट करना। तो ये सारे क्या हैं, ये कुछ ऑपरेशन है फाइल पे जो परफॉर्म किए जाते हैं। अब देखो यहाँ पे आता है फाइल को डिलीट करना और एक होता है फाइल को ट्रंकेट करना, इनमें दोनों में डिफरेंस है। फाइल डिलीट करने का मतलब होता है कि कंप्लीट फाइल को डिलीट करना। जैसे समझ लो ये फाइल है, इसमें कुछ डेटा है और ये फाइल से रिलेटेड कुछ डेटा है जो फाइल की इंफॉर्मेशन है। यहाँ पे मैं इंफॉर्मेशन लिख सकता हूँ। तो फाइल में दो चीज़ें होती हैं, एक तो फाइल के अंदर डेटा होता है और एक उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन होती है, अभी हमने देखा था। सो अगर हम डिलीट कर रहे हैं फाइल को तो डिलीट करने में क्या चीज़ है कि दोनों चीज़ें डिलीट हो जाएंगी, डेटा प्लस इंफॉर्मेशन दोनों डिलीट हो जाएंगे। बट हम बात कर रहे हैं ट्रंकेट की, तो ट्रंकेट में क्या होता है, ओनली डेटा डिलीट होता है, इंफॉर्मेशन है वो डिलीट नहीं होती है। सो फाइल डिलीट करना, फाइल ट्रंकेट करना, इसमें डिफरेंस है यहाँ पे, जो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। और लास्ट हम बात करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था, अगर हम बात करें विंडोज़ की, तो विंडोज़ में जी you I system में तो डायरेक्ट ऑप्शन दिए होते हैं जिनका यूज़ करके हम फाइल पे सारे ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे फाइल पर राइट करना है, डबल क्लिक करो, फाइल को एडिट करो, फाइल को डिलीट करना है, राइट क्लिक करो, डिलीट ऑप्शन पे जाओ, डिलीट करो, न्यू फाइल क्रिएट करनी है, राइट क्लिक करो, न्यू पे जाओ, फाइल क्रिएट करो। तो जी यू आई में तो डायरेक्ट ऑप्शंस दिए होते हैं, उनका यूज़ करके हम फाइल पे सारे ऑपरेशन आसानी से परफॉर्म कर सकते हैं। बट अगर हम बात करें कमांड बेस्ड operating system पे या कमांड बेस्ड सिस्टम पे, उस पर काम कर रहे हैं, तो हमें इन सब ऑपरेशंस के लिए क्या होगा, अलग अलग कमांड्स दी होती हैं, वो कमांड्स हमें पता होना चाहिए और उन कमांड्स का यूज करके हम ये ऑपरेशंस आसानी से परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ कमांड्स हैं यहाँ पे जो यहाँ पे मैंने दी हुई हैं, जैसे फाइल को क्रिएट करना, फाइल को क्रिएट करने के लिए टच कमांड होती है, अगर हम बात करें लिनक्स की, ठीक है, टच कमांड होती है, टच और फाइल का नाम यहाँ पे देंगे तो उससे फाइल क्रिएट हो सकती है। अगर आपको कोई फोल्डर क्रिएट करना है तो इसके लिए कमांड होती है एम के डी I R, ठीक है, एम के डी I R मतलब डायरेक्टरी कोई फोल्डर क्रिएट करना, आपको क्या करना होगा, एम के डी I R और यहाँ पे फोल्डर का नाम देना होगा, वो फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। अगर फाइल को व्यू करना है आपको किसी भी फोल्डर के अंदर कौन कौन सी फाइल्स हैं वो व्यू करना है, तो आप एल एस कमांड का यूज़ करेंगे फाइल को व्यू करना। फाइल को सर्च करना है तो इसके लिए फाइंड कमांड होती है, फाइंड यहाँ पे जो फाइल का नाम देंगे उसको यहाँ पे वो फाइंड कर देगा। फाइल को डिलीट करना है तो डिलीट करने के लिए आर एम कमांड होती है, रिमूव, इससे फाइल और डायरेक्टरी को आप रिमूव कर सकते हैं। सो, ये सारी यहाँ पे कुछ कमांड्स हैं, मैंने सारी कमांड्स नहीं लिखी है। ऐसे तो अब हम जाएंगे अगर हम विंडोज़ में तो सॉरी डॉक operating system में या लाइनक्स operating system में तो बहुत सारी कमांड्स होती है, क्योंकि वहाँ सारा काम ही कमांड से होता है। बट कुछ ये फाइल से रिलेटेड कमांड थी, जैसे फाइल क्रिएट करना, फाइल डिलीट करना, फाइल को व्यू करना, फाइल को सर्च करना, फोल्डर क्रिएट करना, ठीक है। सो ये सारी कमांड थी। सो इसमें हमने यहाँ पे बात किया है फाइल्स क्या होती हैं और फाइल से रिलेटेड जो भी ऑपरेशंस हैं वो यहाँ पे हमने डिस्कस किया, और फाइल्स को कैसे सर्च करना है इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें हमने यहाँ पे डिस्कस की हैं, ठीक है। ये ऐसे तो कोई अपने आप में कोई बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है और कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक नहीं है, बस सिंपल दे दिया है file processing. So file processing तो बहुत बड़ा चीज़ हो सकती है। तो यहाँ पे हमने जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और जो काम की चीज़ें हैं वो मैंने आपको बताई हैं। बाकी अगर ऐसा कुछ मिस भी होता है तो वो आगे हम MCQs में यहाँ पे हम कवर कर लेंगे, ओके। सो, इस वीडियो के साथ यहाँ पे operating system and computer organization जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। अगर अभी भी मुझे लगता है कि कोई टॉपिक बाकी रह गया है या ऐसा कोई टॉपिक है जो मेरे से मिस हो गया है तो मैं फर्दर आगे और वीडियोस बना के इसमें ऐड कर दूंगा जो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभी इस कोर्स में दस वीडियोज़ हैं, आगे मैं MCQs हैं उनको भी ऐड करूँगा, वो आगे मैं टाइम टू टाइम ऐड करता रहूँगा, उसमें MCQs ऐड करता रहूँगा, और कोई भी टॉपिक अगर मिस हो जाएगा तो उस पर भी वीडियोज़ बना के मैं फर्दर ऐड करता रहूँगा। बट फ़िलहाल के लिए ये सब्जेक्ट है operating system and computer organization complete हो चुका है, ठीक है। सो आगे मिलते हैं आगे और सब्जेक्ट में। सो तब तक के लिए bye bye and take care.